गुड मॉर्निंग साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Gk Jeet Sir में। दोस्तों, हमने एक शुरुआत की थी कक्षा छः से लेकर के बारहवीं तक जो रीट भर्ती परीक्षा 2021 है, उसमें जो आपके पाठ लग रहे हैं कक्षा छः की सामाजिक विज्ञान की जो पुस्तक हैं, कक्षा छः से लेकर के जो दस तक और फिर ग्यारह बारह में जो हिस्ट्री, पॉलिटिकल और ज्योग्राफी की जो क्वेश्चन हैं, जो पाठ आपसे जुड़े हुए हैं रीट में, तो उन पाठों के वन लाइनर जो प्रश्न यहाँ पर हम लेकर के आए हैं आपके लिए। और दोस्तों Rajasthan adhyayan की जो छः से लेकर के दस तक की पाठ्य पुस्तक है उसके प्रश्न यहाँ पर आपको मिलेंगे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले अपने कक्षा छः की शुरुआत की है। जितने भी पाठ कहीं ना कहीं आपके टॉपिक से संबंधित है उनसे जुड़े जो प्रश्न बन रहे हैं, ताकि आपकी रिवीजन भी हो जाए और आप एक बार प्रश्नों को भी देख सकें दोस्तों। तो ये छोटे छोटे जो दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट के वीडियो हैं उसके माध्यम से हम पूरी जो सिलेबस है वो कवर करेंगे कक्षा छः से बारह तक का। तो चलते हैं आज का जो आपका पाठ कौन सा है, देखिए मौर्य एवं गुप्तकालीन भारत। तो ये छठी कक्षा का पाठ है और उनसे जुड़े कौन कौन से प्रश्न हैं यहाँ पर हम देखेंगे। तो सबसे पहले सरल सरल प्रश्न है कक्षा छः के, फिर जो जो हम स्तर है वो बढ़ता जाएगा और क्वेश्चन है थोड़े टफ भी आएंगे। तो चलते हैं, देखिए सबसे पहला आपका यहाँ पर मौर्य एवं गुप्तकालीन दोनों टॉपिक आपकी कक्षा छः में भी हैं और अन्य कक्षाओं में भी आएंगे, तो उनसे जुड़े टोटल क्वेश्चन आपके कवर भी हो जाएंगे दोस्तों। तो ये पार्ट दोनों आपके लगते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है मौर्य काल का शासन काल रहा, तो चौथी शताब्दी से लेकर के दूसरी शताब्दी तक, ये आपको ध्यान रखना है। मौर्य काल का शासन काल रहा है चौथी से लेकर के दूसरी शताब्दी तक। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर इस पार्ट में से बन रहा है, मौर्य साम्राज्य की स्थापना में महत्वपूर्ण योगदान किसका रहा है? महत्वपूर्ण योगदान किसका रहा? आचार्य चाणक्य, और इसका दूसरा नाम क्या है? विष्णुगुप्त, या इसको कौटिल्य भी कहा जाता है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन नंबर दो है, सबसे महत्वपूर्ण योगदान किसका रहा। तीसरा क्वेश्चन है मौर्य साम्राज्य की स्थापना के समय किस राजा का शासन था? जब मौर्य राज्य साम्राज्य की स्थापना हुई उस समय किस का शासन था? तो कौन से राजा का था? घनानंद का। तो ये आपको ध्यान में रखना है। अगला है आचार्य चाणक्य कहाँ पर अध्यापन कार्य करते थे? तो कौन से विश्वविद्यालय में? तक्षशिला विश्वविद्यालय में। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया। फिर अगला क्वेश्चन है चाणक्य की प्रसिद्ध रचना कौन सी थी? तो प्रसिद्ध रचना कौन सी थी? तो यहाँ पर अर्थशास्त्र, कौन सी है? अर्थशास्त्र यहाँ पर प्रसिद्ध रचना है चाणक्य की। तो ये इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान में रखना है। फिर देखो अगला क्वेश्चन यहाँ पर बन रहा है, चाणक्य को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो कौन से नाम से जाना जाता है? कौटिल्य के नाम से जाना जाता है। कौटिल्य विष्णुगुप्त के नाम से इनको जाना जाता है। फिर अगला है सिकंदर के किस उत्तराधिकारी को चंद्रगुप्त ने बुरी तरह से पराजित किया? तो सिकंदर के किस उत्तराधिकारी को चंद्रगुप्त ने क्या किया? पराजित किया। तो कौन था? सेल्यूकस।
को किया था। फिर अगला है मेगस मेगस्थनीज किसके शासनकाल में मगध में रुका? तो चंद्रगुप्त मौर्य के काल में और सेलुकस के राजदूत के रूप में रुका था। फिर मेगस्थनीज किसकी रचना है? मेगस्थनीज की रचना कौन सी है? इंडिका। कौन सी है? इंडिका। ये भी आपको ध्यान रखना है। फिर है चंद्रगुप्त ने जीवन के अंतिम समय में किसे अपना गुरु बनाया? तो किसे बनाया था? जैन धर्म के भद्रबाहु को बनाया था। किसको बनाया? भद्रबाहु को बनाया। आगे अपन देखेंगे, देखो भद्रबाहु को इन्होंने गुरु बनाया और श्रवण बेलगोला में गुरु बनाकर तप का मार्ग अपनाया। तो ये क्वेश्चन है जो इम्पोर्टेंट आपको ध्यान में रखना है। फिर ग्यारहवां क्वेश्चन है, किस मौर्य शासन को अमित्र घात कहा जाता है? तो किसको कहा जाता है? बिंदुसार को कहा जाता है। अमित्र घात किसको कहा जाता है? बिंदुसार को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, सम्राट अशोक का उसके अभिलेखों में क्या नाम आता है? तो अशोक का क्या नाम आता है? देवानाम प्रियदर्शी, देवताओं का प्रिय। अगला क्वेश्चन है, अशोक मौर्य शासन का सम्राट कब बना? तो कब बना? दो सौ उनहत्तर ईस्वी। फिर अगला क्वेश्चन है, किस युद्ध के नरसंहार ने अशोक का हृदय परिवर्तन किया वह उसने कभी युद्ध न करने की प्रतिज्ञा ली? तो कौन से युद्ध के बाद में? कलिंग युद्ध के बाद में उसने ये प्रतिज्ञा ली थी कभी युद्ध न करने की। फिर अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं, अशोक के अधिकांश अभिलेख किस भाषा में है? तो कौन सी भाषा में है? प्राकृत भाषा में। कौन सी भाषा में? प्राकृत भाषा में। फिर सम्राट अशोक के अभिलेखों की लिपि क्या है? तो कौन सी लिपि थी? ब्राह्मी लिपि थी। कौन सी लिपि थी? ब्राह्मी लिपि, ये भी ध्यान रखना है। अशोक की अच्छी शिक्षाएं किस नाम से चर्चित हुई? तो अशोक का धम्म, अशोक का धम्म के नाम से यहाँ पर चर्चित हुई। फिर बौद्ध धर्म की कौन सी संगोष्ठी सम्राट अशोक के काल में संपन्न हुई? तो पाटलिपुत्र में हुई थी। कौन सी? तृतीय संगोष्ठी, तृतीय जो सम्मेलन हुआ था बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ तीसरा है। फिर चलते हैं अगला क्वेश्चन है, अशोक के बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए सिंहल श्रीलंका में किसे भेजा? तो अपने पुत्र और पुत्री को भेजा, महेंद्र एवं संघमित्रा को भेजा था। फिर अशोक के बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए यवन प्रदेश में किसे भेजा? अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए यवन प्रदेश में किसे भेजा? तो किसे भेजा? महारक्षित को भेजा, ध्यान में रखना है। श्रीलंका किसको भेजा? महेंद्र एवं संघमित्रा को भेजा। और यवन प्रदेश में किसको भेजा? महारक्षित को। फिर अगला क्वेश्चन है, अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए वनवासी उत्तरी कनाडा में किसे भेजा? तो उत्तरी कनाडा में किसे भेजा? रक्षित को भेजा।
फिर अगला क्वेश्चन है, अशोक ने बौद्ध धर्म प्रचार के लिए स्वर्ण भूमि पेंगू में किसे भेजा? तो किसे भेजा था? सोन व उत्तरा को भेजा, सोन व उत्तरा को भेजा। फिर अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद सबसे बड़ा साम्राज्य किसका रहा? तो पतन के बाद में सबसे बड़ा साम्राज्य किसका रहा? कुषाण का रहा। फिर प्रमुख कुषाण शासक कौन था? तो कुषाण शासक कौन था? कनिष्क था, ये भी आपको ध्यान में रखना है। फिर है गुप्त वंश। गुप्त वंश का प्रतापी शासक कौन था? चंद्रगुप्त प्रथम था। प्रतापी शासक कौन था? चंद्रगुप्त प्रथम था। फिर अगला क्वेश्चन है, किस गुप्त शासक ने अश्वमेघ यज्ञ कर उसकी स्मृति में अश्व चित्र के सिक्के चलाए? तो कौन था? समुद्रगुप्त। अगला है, प्रयाग प्रशस्ति का रचयिता कौन था? हरिसेन, जो समुद्र समुद्रगुप्त का मंत्री व लेखक था। तो यहाँ पर देख सकते हैं प्रयाग प्रशस्ति के रचयिता कौन थे? हरिसेन, जो समुद्र समुद्रगुप्त के क्या था? मंत्री और लेखक था ये। अगला क्वेश्चन चलते हैं, किस गुप्त शासक को वीणा वादक का शौक था? तो किसको था? समुद्रगुप्त को वीणा बजाने का क्या था? शौक था। फिर किस गुप्त शासक को विक्रमादित्य के नाम से जाना जाता है? तो विक्रमादित्य के नाम से चंद्रगुप्त द्वितीय को कहा जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपने समकालीन किस विदेशी आक्रमणकारियों को परास्त किया? तो किसको किया? शंख। अगला क्वेश्चन है, किसने अपने विजय अभियानों के बाद कैलेंडर चलाया? तो किसने चलाया? विक्रमादित्य ने विक्रम संवत चलाया। फिर है अगला क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। विक्रमादित्य के दरबार में नौ जो रतन थे कौन थे? तो महाकवि कालिदास, धन्वंतरी, क्षपणक, अमर सिंह, शंख, वेताल भट्ट, घटकपर, वराहमिहिर और वररुचि, ये नवरत्न थे विक्रमादित्य की। कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है निम्न में से कौन सा नवरत्न नहीं है, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है। कौन सा चीनी यात्री विक्रमादित्य के काल में भारत आया? तो विक्रमादित्य के काल में कौन आया था? चीनी यात्री फाहियान आया था। फिर अगला क्वेश्चन है, भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग किसके काल को माना जाता है? तो किसके काल को माना जाता है? गुप्त वंश का शासन काल को माना जाता है। तो ये ध्यान रखना है, भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग किसके काल को माना जाता है? तो कौन से को? गुप्त वंश शासन काल को माना जाता है। फिर दोस्तों अगले हैं भारत, प्राचीन भारत की अर्थव्यवस्था से जुड़े कुछ क्वेश्चन है, ये भी अपन देख लेते हैं। देखिए, देशी व्यापार के लिए प्राचीन भारत में कितने पथ थे? दो पथ थे, एक उत्तरापथ और एक दक्षिणापथ। उत्तरापथ का उल्लेख करना है तो ताम्रलिपि बंगाल से पाटलिपुत्र तक, ताम्रलिप्ति जो बंगाल है वहाँ से पाटलिपुत्र, वैशाली, कुशीनगर, श्रावस्ती, हस्तिनापुर, कश्मीर, तक्षशिला, पुष्कलावती, अफगानिस्तान, काबुल से बल्ख तक। तो ये आपको ध्यान रखना है। फिर है हमारी संस्कृति विरासत का जो पार्ट है उनसे जुड़ा प्रश्न। अस्थियों के ऊपर मिट्टी व ईंटों से बनाए जाने वाला अर्धवर्ताकार टीले को क्या कहते हैं? तो उसको क्या कहते हैं? स्तूप कहते हैं। फिर बुद्ध के अवशेषों को कितने भागों में बांटा है? तो कितने भागों में? आठ भागों में बांटा गया बुद्ध के अवशेषों को। फिर अमरावती स्तूप कहाँ स्थित है? तो अमरावती कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। ये भी आपको ध्यान रखना है, अमरावती कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में स्तूप। सांची का स्तूप कहाँ पर है? सांची का स्तूप है मध्य प्रदेश में। अमरावती आंध्र प्रदेश में और सांची का स्तूप कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। भरतरू स्तूप के अवशेष कहाँ पर हैं? तो ये कोलकाता संग्रहालय में है। फिर गुफा में पूजा हेतु निर्मित ठोस स्तूप कहलाते हैं, तो उसको क्या कहते हैं? चैत्य कहते हैं। भिक्षुओं के रहने के लिए बनाई गई गुफा विहार कही जाती है। फिर अगला क्वेश्चन है, देखिए, चैत्य व विहार की मुख्य विशेषता क्या थी? तो इनकी दीवारों पर चित्र व बौद्ध धर्म से जुड़ी जातक कथाओं का चित्रण मिलता है। फिर देखो अजंता की गुफा कहाँ पर स्थित है? तो ये महाराष्ट्र के औरंग औरंगाबाद जो जिला है उसमें बाघोर बाघोरा नदी की घाटी में है। कौन सी नदी घाटी में? बाघोरा नदी की घाटी में। अजंता की गुफाएं कितनी हैं? तो कितनी गुफाएं? उनतीस गुफाएं, जिसमें पांच क्या हैं? चैत्य हैं। फिर चार सौ निन्यानवे ईस्वी के बाद अजंता को छोड़कर सब कहाँ चले गए? तो कहाँ चले गए थे? एलोरा गुफा में। स्थानीय भाषा में इसको क्या कहते हैं? वेलूर। फिर अगला क्वेश्चन है, भारतीय मूर्तिकला का वास्तविक स्वरूप कब से प्रारंभ माना जाता है? तो ये मौर्य काल से माना जाता है मूर्तिकला का वास्तविक स्वरूप। फिर है सारनाथ के अशोक स्तंभ में कितने शेर हैं? तो कितने शेर हैं? चार। फिर है अशोक स्तंभ के आधार में कौन कौन से जानवर उल्लेखित हैं? तो कौन कौन से? बैल, घोड़ा, हाथी और शेर। फिर है भारतीय कला के इतिहास में किस काल को श्रवण काल माना जाता है? तो कौन से काल को माना जाता है? गुप्त काल को माना जाता है। ये प्राचीन कुछ रचनाएं हैं।
तो कौन साहित्यकार हैं और रचना कौन कौन सी है? तो विष्णु शर्मा की कौन सी है? पंचतंत्र। पंचतंत्र किसने लिखी? विष्णु शर्मा ने। फिर कालिदास की कौन कौन सी है? अभिज्ञान शाकुंतलम, मेघदूत, ऋतुसार, कुमार संभव, ये मुख्य हैं। फिर शूद्रक की कौन सी है? शूद्रक है, शूद्रक नहीं, शूद्रक की कौन सी है? मृच्छकटिकम। शूद्रक की कौन सी है? मच्छू मर्चकटिकम, सॉरी मर्चकटिकम शूद्रक, शूद्रक नहीं शूद्रक है। फिर अमर सिंह की अमरकोश है। फिर सम्राट हर्ष, हर्ष ने कौन सी लिखी? रत्नावली, नागानंदन, प्रियदर्शिका, ये लिखी हुई है हर्ष की। बाणभट्ट की कौन सी है? हर्ष चरित्र है। इलांग्रे आदिगल की कौन सी है? शिपा शिल्पादिकर तमिल में। शीतले सतनार, मणि मेखलई, ये हैं। फिर आयुर्वेदिक का ग्रंथ किसे किसने लिखा? चरक ने लिखा था। अगला क्वेश्चन है, शल्य चिकित्सा की जानकारी किस ग्रंथ से मिलती है? तो सुश्रुत संहिता से मिलती है शल्य चिकित्सा की। आर्यभट्ट का संबंध खगोल विज्ञान से था। आर्यभट्ट की रचना आर्यभट्टियम थी। बौद्ध ग्रंथ विनय पिटक में क्या संग्रहित है? तो भिक्षुओं के लिए नियम, विनय पिटक में क्या है? नियम है भिक्षुओं के। बौद्ध ग्रंथ सुत्त पिटक में क्या है? तो सुत्त जो पिटक है उसमें बुद्ध की क्या है? शिक्षा है, उपदेश लिखे हुए हैं। फिर है बौद्ध ग्रंथ का अभिधम्म पिटक में क्या है? तो इसमें दर्शन और सांसारिक ज्ञान के विषय हैं, सिद्धांत लिखे हुए हैं, दर्शन, सिद्धांत, सांसारिक ज्ञान के विषय। फिर तमिल भाषा में लिखा साहित्य क्या कहलाता है? तो संगम साहित्य कहलाता है। क्या कहलाता है? संगम साहित्य। फिर दोस्तों कल अपन करेंगे कक्षा छः की Rajasthan अध्ययन के बारे में। तो दोस्तों ये थे कक्षा छः के जो मुख्य पाठ थे, किन किन से जुड़े क्वेश्चन थे आज। मौर्य काल, गुप्त काल और बुद्ध काल से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे और मुख्य जो रचनाएं थी कुछ। तो दोस्तों ये अपन लगातार श्रृंखला है वो एग्जाम तक चलाएंगे दोस्तों, जिसे सारे आपके प्रश्न एक बार कवर हो जाएं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।